जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Khaki Talk में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई अनुज सिंह, लेकर आया हूं आपके लिए एक और इंफॉर्मेटिव वीडियो। उत्तर प्रदेश पुलिस में एक नई फोर्स का गठन हुआ है जिसका नाम है यूपीएसएसएफ। क्या है ये यूपीएसएसएफ, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, नए फोर्स का गठन क्यों किया गया, क्या इसके काम होते हैं, आपका सिलेक्शन कब होगा और इसकी वैकेंसी कब आएगी, सारा कुछ डिटेल में जानेंगे इसी वीडियो में। आपसे रिक्वेस्ट बस इतना है कि चैनल पर अगर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जानते हैं उत्तर प्रदेश का जो ढांचा है उसे समझने की कोशिश करते हैं। उत्तर प्रदेश में सबसे पहला जो आता है यूपीपी, यानी कि उत्तर प्रदेश पुलिस के अंतर्गत जो सबसे पहली जो पुलिस आती है वो है सिविल पुलिस। क्या है? Civil police. Civil civil police का जो काम होता है वो होता है लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना। सड़कों पे जो आप किसी भी तरीके की पुलिस देखते हैं वर्दी में, वो सारी सिविल पुलिस के अंतर्गत आती है। दूसरा इसमें जो होता है वो है पीएसी। पीएसी का काम होता है जिसको हम बोलते हैं प्रोविजनली आर्म कांस्टेबलरी, मतलब कि जब भी कोई दंगा हो जाता है, किसी पर कहीं ऐसी फोर्स की आवश्यकता होती है जहां बल प्रयोग किए जाना है, वहां पर पीएसी बुलाई जाती है। पीएसी एक रिजर्व फोर्स की तरह काम करती है। तीसरा होता है फायर सर्विस। फायर सर्विस भी पुलिस का ही अंग है, लेकिन अब एक नया और इसमें संगठन जोड़ा जा रहा है, वो है UPSSF. UPSSF civil police का आप काम समझ गए, पीएससी का काम समझ गए। फायर सर्विस का मतलब जहां कहीं आग लग जाती है या कहीं कैजुअलिटी होती है आग के द्वारा, वहां पर फायर सर्विस का काम होता है। यूपीएसएसएफ का क्या काम है और इसका गठन क्यों किया गया किया गया? यूपीएसएसएफ का फुल फॉर्म है Uttar Pradesh special security force. Uttar Pradesh special security force. इसकी वर्दी भी अलग है, इसका कामकाज भी अलग है और इसका वेतन जो है वो तो समान है, ठीक है। अभी तक जो यूपीएसएसएफ में भर्ती हो रही थी वो हो रही थी पीएससी के माध्यम से और सिविल पुलिस के माध्यम से। ये दो लोग यूपीएसएसएफ में जाते थे। यूपीएसएसएफ का काम है, जैसे कि मान लीजिए आप पैरामिलिट्री फोर्सेस के बारे में जानते हैं कि सीआईएसएफ का नाम आपने सुना होगा, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल। सेम इसी तर्ज पे बनाया गया है यूपीएसएसएफ, जो कि आपके बड़े बड़े इंडस्ट्रीज हैं, आपके रेलवे स्टेशन हो गए, बस स्टेशन हो गए, या फिर आपकी जो न्यायालय हो गए, हाई कोर्ट हो गए, सेशन न्यायालय हो गए, मेट्रोज हो गए, इन सब की सुरक्षा की जिम्मेदारी अब दे दी गई है यूपीएसएसएफ को। अब आप यहाँ पर कहेंगे कि रेलवे के लिए तो सेपरेट जीआरपी बनी हुई है। जी हाँ, जीआरपी तो है ही है, जीआरपी तो अपना काम देख रही है जो सिविल पुलिस से जाती है। जीआरपी केवल और केवल सिविल पुलिस से ही जाती है, अलग से इसका नियुक्ति नहीं होती है, अलग से इसका चयन नहीं होता। लेकिन यूपीएसएसएफ का इस बार चयन होना है। इसका प्रस्ताव शासन को भेज दिया गया है पुलिस मुख्यालय द्वारा और जल्द ही इस पर वैकेंसी आने वाली है। अब जानते हैं कि इसका चयन क्या है और उसकी चयन की प्रक्रिया क्या है। सबसे पहले आप जानिए कि इसमें जो मेल कैंडिडेट है उनकी जो हाइट मांगी गई है वो एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर मांगी गई है ऑल कैंडिडेट, मतलब कि इसमें अनरिजर्व कैटेगरी, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और एससी, ये सभी कैंडिडेट इसमें शामिल होंगे। वहीं एसटी कैंडिडेट के लिए जो हाइट मांगी गई है वो मांगी गई है 160 सेंटीमीटर, ठीक है। फीमेल की अगर हम बात करें तो हाइट मांगी गई है एक सौ बावन सेंटीमीटर सभी के लिए और एसटी की जो हाइट मांगी गई है वो मांगी गई है एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर, ठीक है। चेस्ट की अगर हम बात करें तो चेस्ट केवल पुरुषों के लिए होता है, तो चेस्ट यहाँ पर मांगा गया है चौरासी सेंटीमीटर और एसटी के लिए सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर का आपका फुलाव यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है। महिलाओं के लिए वेट जो होगा वो 40 केजी होगा, इससे कम वेट नहीं होना चाहिए। कितना होना चाहिए? 40 केजी। बाकी का जो सिलेक्शन प्रोसेस है, जैसे कि आपका एग्जाम सेम वही यूपी पुलिस के तर्ज पे 300 नंबर आपके होने चाहिए, तो सॉरी 300 नंबर का आपका एग्जाम होगा, 150 क्वेश्चन आएंगे, चार सेक्शन उसमें पूछे जाएंगे, पॉइंट जीरो फाइव की निगेटिव मार्किंग आपकी रहेगी और आपके लिए जो 4.8 किलोमीटर की दौड़ होगी मेल के लिए और 2.5 किलोमीटर की दौड़ होगी फीमेल के लिए। ये क्वालिफिकेशन और ये आपका सारा कुछ रहेगा। काम आप समझ चुके हैं कि इसका काम क्या होगा। बहुत ही जल्द इसका प्रस्ताव अगर शासन में पास हो जाता है तो इसकी वैकेंसी आ जाएगी, क्योंकि अभी तक जो ये वैकेंसी भरी जा रही है वो केवल और केवल सिविल पुलिस और पीएससी के माध्यम से ही भरी जा रही है। लेकिन अब शासन ने निर्णय लिया है कि इसका एक अलग से गठन किया जाए जो पूरी जिम्मेदारी, जैसे जी मैंने बताया कि बड़े-बड़े औद्योगिक क्षेत्र हो गए या जो सीआईएसएफ का काम है, सीधा आप समझ लीजिए सीआईएसएफ का काम है वो सीधा अब चला जाएगा यूपीएसएसएफ को। लेकिन यूपी के अंतर्गत जो क्षेत्र आते हैं, ये नहीं कि सेंट्रल लेवल के जो क्षेत्र हैं उनसे इसका कोई लेना देना नहीं है, इसमें केवल और केवल यूपी समाहित होगा, ठीक है। अब आपको इससे रिलेटेड कोई सवाल है, कुछ आप मुझसे जानकारी चाहते हैं तो बेशक मुझे कमेंट करिएगा और 100% मैं आपके सवालों का जवाब देता हूं। तो मिलता हूं एक और वीडियो के साथ, तब तक आप सभी को जय हिंद, जय भारत।